नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मैया सम्मान योजना की तीसरी किस्त इक्यावन लाख महिलाओं के लिए जारी। नवरात्रि के शुभ अवसर पर मंगलवार को मैया सम्मान योजना की तीसरी किस्त जारी की गई है। महिलाओं के लिए राज्य सरकार द्वारा शुरू इस योजना के तहत तीसरी किस्त के रूप में महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग ने सभी जिलों को 510 करोड़ रुपए हस्तांतरित कर दिया है। जिला प्रशासन द्वारा महिला लाभुकों के खाते में यह राशि भेज दी गई है। इस योजना के तहत अभी राज्य की इक्यावन लाख के करीब महिलाओं को आर्थिक सहायता दी जा रही है। बता दें कि मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा है कि नवरात्रि के पावन बेला में मैया सम्मान राशि की तीसरी किस्त बहनों के खाते में सीधे पहुंचेगी। पिछले दो महीने में सम्मान राशि की यह तीसरी किस्त रिकॉर्ड समय में पहुंचाई जा रही है। इससे पहले मैया सम्मान योजना की पहली किस्त रक्षाबंधन के अवसर पर 18 अगस्त को जारी हुई थी। वहीं दूसरी किस्त 13 सितंबर को जारी की गई थी। अब इस तरह इस योजना के तहत इक्यावन लाख से अधिक महिलाओं को रजिस्टर्ड किया गया है। पहले यह योजना इक्कीस से उनचास वर्ष की महिलाओं के लिए थी, लेकिन अब 18 से 20 वर्ष की महिलाओं के लिए भी शामिल किया गया है। जयराम महतो के खिलाफ आदिवासी संगठनों में आक्रोश। जेबीकेएसएस के अध्यक्ष जयराम महतो के खिलाफ कई आदिवासी संगठन आक्रोशित हैं। सरना समिति के केंद्रीय अध्यक्ष अजय तिर्की ने खुली चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है कि अगर जयराम महतो ने आदिवासी धार्मिक परंपरा का अपमान किया है तो वह तुरंत माफी मांगे, नहीं तो उनके खिलाफ आदिवासी समुदाय विरोध करेगा और थाने में मामला दर्ज कराएगा। जेबीकेएसएस के सुप्रीमो जयराम महतो की पिछले दिन धनबाद में जनसभा के दौरान माथे पर गेरुआ पगड़ी और सरना गमछा रखकर संबोधित करते हुए तस्वीर वायरल हुई थी। वहीं केंद्रीय सरना समिति के अध्यक्ष ने कहा है कि जयराम द्वारा आदिवासियों की धार्मिक भावना को ठेस पहुंचाने का काम किया गया। इधर केंद्रीय सरना समिति के केंद्रीय अध्यक्ष फूलचंद तिर्की ने कहा है कि सरना गमछा पर खड़े होकर भाषण देना आदिवासियों की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाना है, इसलिए उन्हें आदिवासी समाज से माफी मांग लेनी चाहिए। Jharkhand में दो दिन बाद साफ होगा मौसम। रांची समेत Jharkhand में अगले दो दिन तक आंशिक बादल छाए रहेंगे और कुछ स्थानों पर गरज के साथ हल्के से मध्य दर्जे की बारिश के आसार हैं। कुछ जगह वज्रपात का भी अलर्ट जारी किया गया। हालांकि इसके बाद मौसम साफ होने की उम्मीद है। मंगलवार को राज्य के संताल परगना के गोड्डा में सबसे अधिक 123.2 मिलीमीटर बारिश हुई है, जबकि शाम को रांची में 31.4 मिलीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की गई। वहीं मंगलवार को दिन में गिरिडीह में 14.5 और रामगढ़ में 8.5 समेत कुछ अन्य स्थानों पर हल्की बारिश हुई है। मौसम विभाग के अनुसार सुबह में पिछले 24 घंटे में पलामू में सैंतीस पॉइंट पाँच मिलीमीटर और खलारी में 32 मिलीमीटर, लोहरदगा में 10 मिलीमीटर बारिश हुई। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में अभी तक अक्टूबर में 12.3 मिलीमीटर बारिश हुई है, जो कि सामान्य बारिश से तिरसठ प्रतिशत कम है।
झारखंडियों को भीख नहीं, मेहनत की रोटी चाहिए, जयराम महतो। राजमहल प्रखंड क्षेत्र के मुंडरी शिव मंदिर मैदान में मंगलवार को Jharkhand क्रांतिकारी लोकतांत्रिक मोर्चा का राजमहल विधानसभा बदलाव संकल्प जनसभा को संबोधित करते हुए पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जयराम महतो ने कहा है कि Jharkhand विधानसभा चुनाव की बिगुल बजते ही राज्य सरकार व केंद्र सरकार लॉलीपॉप जनता को थमाने का काम कर रही है। मैया सम्मान योजना व गोगो दीदी योजना सिर्फ चुनावी लॉलीपॉप है, हमें इन सभी पर ध्यान नहीं देना चाहिए। माता को सम्मान देना हो तो उनके बेटा और पति को रोजगार दीजिए, हमें भीख नहीं मेहनत की रोटी चाहिए। Jharkhand क्रांतिकारी लोकतांत्रिक मोर्चा की सरकार बनती है तो Jharkhand में संचालित प्राइवेट कंपनी में पचहत्तर प्रतिशत झारखंडी के रोजगार सुनिश्चित होगी। उन्होंने कहा है कि पार्टी की ओर से उन्हें राजमहल विधानसभा से प्रत्याशी मोतीलाल सरकार को बनाया है। उन्होंने कहा है कि पहले हम झारखंडी खेती में इतने सक्षम थे कि कोई हमारे दरवाजे पर मांगने आता था तो पाँच से दस किलो अनाज दान करते थे। आज वही स्थिति बदल गई है। हम राशन दुकान में चार से पाँच किलो अनाज के लिए घंटों खड़े रहते हैं। Jharkhand कैबिनेट की बैठक में इक्यासी प्रस्तावों को स्वीकृति। मुख्यमंत्री Hemant Soren के नेतृत्व में राज्य कैबिनेट के स्वास्थ्य क्षेत्र में सुधार और आधारभूत संरचनाओं के लिए सरकार का खजाना खोल दिया गया है। अकेले ही रिम्स परिसर में भवनों के निर्माण और जीर्णोद्धार के लिए सात सौ अड़तीस करोड़ रुपए से अधिक योजनाओं को स्वीकृति मिली है। इसके साथ ही सभी अस्पतालों में मॉड्यूलर ओटी के निर्माण की भी स्वीकृति दी गई। मेडिकल कॉलेजों एवं अन्य अस्पतालों में पैंतीस पॉइंट छः नौ करोड़ रुपए में मॉड्यूलर ओटी का निर्माण होगा। वहीं रांची सदर अस्पताल में सीटी स्कैन और एमआरआई मशीन खरीदी जाएगी। मंगलवार को कैबिनेट की बैठक में कुल इक्यासी प्रस्तावों को स्वीकृति प्रदान की गई। कैबिनेट ने बुजुर्गों पर खास ध्यान देते हुए इंदिरा गांधी पेंशन योजना का दायरा अस्सी वर्ष से अधिक के बुजुर्गों के लिए भी बढ़ा दिया है। इन्हें हर महीने एक हज़ार रुपये पेंशन के तौर पर मिलेंगे। कैबिनेट सचिव वंदना दादेल ने मीडिया को तमाम निर्णयों की जानकारी दी है। वहीं कैबिनेट के निर्णय के बाद अब Jharkhand के सरकारी स्कूलों में कक्षा नौ से बारह तक के विद्यार्थियों को डायरी मिलेगी, जिस पर उनके नियमित क्रियाकलापों को अंकित किया जा सकेगा। वहीं Jharkhand के सभी जिलों में बार काउंसिल भवन बनाने के प्रस्ताव को भी स्वीकृति प्रदान की गई है। हरियाणा में पार्टी की जीत पर Jharkhand भाजपा में जश्न। हरियाणा विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को जीत मिली है। इससे Jharkhand भाजपा के कार्यकर्ताओं का उत्साह भी चरम पर है। मंगलवार को प्रदेश कार्यालय के बाहर भाजपा कार्यकर्ताओं ने आतिशबाजी की और मिठाइयाँ बांटी है। बता दें, प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी और संगठन महामंत्री कर्मवीर सिंह भी कार्यकर्ताओं के इस उत्साह में शामिल हुए। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वादों पर भरोसा कर हरियाणा के लोगों ने तीसरी बार भाजपा की सरकार बनाई है। साथ ही भ्रष्टाचार के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान को भी लोगों ने अपना समर्थन दिया है। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय पर मंगलवार को जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव 2024 में आईएनडीआईए को प्रचंड बहुमत मिलने, हरियाणा में कांग्रेस की सीटें बढ़ने एवं Jharkhand प्रभारी गुलाम अहमद मीर को विधानसभा चुनाव में जीत मिलने की खुशी पर पटाखा फोड़कर जश्न मनाया गया है।
Jharkhand में घूम रहे महिलाओं को गुमराह करने वाले कल्पना सोरेन। मुख्यमंत्री मैया सम्मान यात्रा मंगलवार दोपहर कुडू पहुँची है। मंच पर आते ही विधायक कल्पना मुर्मू सोरेन ने बिना नाम लिए बीजेपी पर जोरदार हमला किया है और कहा है कि झूठे वादा तथा आधी आबादी को लॉलीपॉप दिखाने वाले Jharkhand में घूमने लगे हैं। आधी आबादी जहां घर संभालती है, वहीं घर से निकलने के बाद दुर्गा व काली बनकर दुश्मनों का संहार करती है। Jharkhand की आधी आबादी जाग चुकी है। आधी आबादी नारी शक्ति बनकर झूठे सपने दिखाने वालों को मुंहतोड़ जवाब देगी। विधायक कल्पना मुर्मू सोरेन ने मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के संबंध में कहा है कि महिलाओं को राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren मजबूत बनाने का काम कर रहे हैं। आज लोहरदगा की क्रांतिकारी भूमि मैया सम्मान यात्रा के ऐतिहासिक कार्यक्रम का गवाह बनने का सौभाग्य मिला है। मैट्रिक इंटर के संतानवे टॉपर सम्मानित। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि शिक्षा और विकास के क्षेत्र में भी Jharkhand पहचान बनाए। Jharkhand सिर्फ खनिज संपदा के लिए नहीं जाना जाए, बल्कि अपनी प्रतिभाओं से भी जाना जाए। मंगलवार को वे स्कूली शिक्षा व स्वच्छता विभाग की ओर से आयोजित नियुक्ति पत्र वितरण सह सम्मान समारोह में बोल रहे थे। उन्होंने छिहत्तर युवाओं को नियुक्ति पत्र बांटा है, जबकि मैट्रिक व इंटर के संतानवे टॉपर को प्रोत्साहन राशि, लैपटॉप और स्मार्टफोन दिया। इसके अलावा नेतरहाट आवासीय विद्यालय की तर्ज पर चाईबासा के खुटपानी, बोकारो के नवाडीह और दुमका के मसलिया में विद्यालय भवन का ऑनलाइन शिलान्यास किया है। सरजू राय बन्ना के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। जमशेदपुर पूर्वी विधायक सरजू राय ने मंत्री बन्ना गुप्ता के द्वारा लगाए गए आरोपों पर जवाब दिया है। उन्होंने कहा है कि एनडीए तय करे तो वे जमशेदपुर पश्चिम विधानसभा क्षेत्र से बन्ना गुप्ता के विरुद्ध चुनाव लड़ेंगे। रांची आवास में प्रेस वार्ता के दौरान राय ने कहा है कि भाजपा के चुनाव सह प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा से उनकी मुलाकात हुई है। उन्होंने कहा है कि जमशेदपुर में दोनों सीट हैं, इच्छा है तो जमशेदपुर पश्चिमी से भी वे चुनाव लड़ सकते हैं। नब्बे दिन में पचास लाख मैया को दिया सम्मान Hemant Soren. मुख्यमंत्री Hemant Soren ने मंगलवार को एक्स पर पोस्ट कर कहा है कि जेल से लौटकर राज्य की कमान संभाले उन्हें नब्बे दिन हो गए। इन नब्बे दिनों में राज्यवासियों के सहयोग से उन्होंने कई उपलब्धियां हासिल की है। मुख्यमंत्री ने जन कल्याण, महिला सशक्तिकरण, किसान कल्याण, बिजली सुधार, बुनियादी ढांचा विकास, नियुक्ति परीक्षा समेत कई क्षेत्रों में हासिल हुई उपलब्धियों को सोशल मीडिया पर साझा किया। सीएम ने कहा है कि मैया सम्मान योजना से 50 लाख से अधिक बहनों को जोड़ा गया। इसके तहत मंगलवार को तीसरी किस्त भी लाभुकों के खाते में पहुंचा दी गई है। मुख्यमंत्री ने लिखा, किसान कल्याण के क्षेत्र में भी कई उपलब्धियां हासिल हुई है। लाखों किसानों के दो लाख रुपए तक के कर्ज माफ हुए हैं और दूध खरीद में किसानों को पाँच रुपये प्रति लीटर बोनस मिल रहा है। कांके सीओ समेत तीन के घर छापा। रांची में जमीन गड़बड़ी की जांच में जुटे प्रवर्तन निदेशालय के अफसरों को मैनेज करने से जुड़े मामले में ईडी ने इन्फोर्समेंट केस इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट दर्ज कर छानबीन शुरू कर दी है। सुखदेव नगर थाना में जमीन कारोबारी संजीव पांडे और अधिवक्ता सुजीत कुमार की ओर से दर्ज मामले के आधार पर ईडी ने यह ईसीआईआर दर्ज की गई है। ईसीआईआर के बाद ईडी ने मंगलवार को कांके सीओ जय कुमार राम, रामकुम सीओ रहे प्रभात भूषण और धनबाद के वर्तमान डीटीओ और कांके के पूर्व सीओ दिवाकर द्विवेदी समेत जमीन कारोबारी संजय पांडे और अधिवक्ता सुजीत कुमार के ठिकानों पर छापेमारी की है। रांची में मां दुर्गे की प्रतिमा के समकक्ष लालू और कल्पना की मूर्ति। पूरे देश में शारदीय नवरात्र की धूम है, लेकिन इस साल राजधानी रांची में बने पंडाल भक्तों को आकर्षित कर रहे हैं। सबसे अधिक आकर्षण का केंद्र राजधानी के पुराने विधानसभा के पास बने पंडाल में है, जहां अयोध्या के राम मंदिर के तर्ज पर पंडाल का निर्माण किया गया है। लेकिन इसके अलावा भी एक और पूजा पंडाल है जो काफ़ी चर्चा में है। यह पंडाल नामकुम रेलवे स्टेशन पर स्थित है, जिसे नवयुवक संघ जय माता दी क्लब द्वारा बनाया गया है। बता दें, इस पूजा पंडाल की खासियत यह है कि मां दुर्गा की प्रतिमा के समकक्ष राजद नेता लालू प्रसाद यादव के परिवार सहित Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren की पत्नी कल्पना सोरेन, पहलवान विनेश फोगाट की प्रतिमा लगाई गई है। पूजा पंडाल का उद्घाटन कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष केशव महतो कमलेश, मंत्री रामेश्वर उरांव, पार्टी के मीडिया सेल के अध्यक्ष सतीश पॉल मुंजनी ने संयुक्त रूप से फीता काटने के बाद दीप प्रज्वलित कर किया है। धन्यवाद।